हेलो गाइज मैं हूं अंकिता आयन वेलकम बैक तो मैं चैनल तो कैसे हैं आप लोग कुकर ने सीटी दे दिया अभी आज आठ बजे सोके उठी हूं और आज मेरी पूरी नीद कम्प्लीट होगी बड़ा अच्छा ता फील हो रहा है उठने के बाद वैसे आदे गंटे तक मैं आज सोफे पर लेटना यह सब किया मैंने पटकर हिम्मत करके उठी ब्रश किया ग्रींटी बनाई अपने लिए और ग्रींटी पीती बीटे सोचा आप लोग उसे बात कर लूँ और आज मैंने डिसाइड किया है मैं खाऊंगी ब्रेकवास में आलो के पराटे मतला देख रह अब थोड़ा नहाना पूजा वोजा करना भगवान की उसके बाद पराठे बनाएंगे और खाएंगे पराठे देखो यह वही वाली रिंगे जो मैंने कल ली ती अच्छे लग रही है ना मैंने अपनी रिंग निकाल दी जो पैन रखी ती इसको डाल लिया है काफी मुझे यह वाली काफी अच्छे लग रही है हमने अपना breakfast बना लिया है और breakfast में हमने बनाए आलू के पराथे वाव क्या मस पराथे दिख रहे हैं और मैंने इस पर लगाया है बटर देख रहो अब यह भी बटर लगाने के बाद इनको ग्रीन चटने के साथ असली जन्नत तो पराठो में है मैं बता रहे हूं आपको इतने टेस्टी कैसे होते हैं यह ग्रीन चटनी के साथ पराठे खाया वह मुझे इतना टाइम हो चुका था ग्रीन चटनी विद बटर और साथ में गर्मा गरम वेगए इतना टाइम आपको बटा है यह दो पराठे आपको इस आपको इस प्लिए को सब्सक्टान है यह घल्चान आपको इस अपको इस समय से लगए में हो चाज़ी आप लोगो ऐसा लगता है कि जब देखो तो आप लोगो ऐसा लगता है कि यह पूरे टाइम यही बैटी रहती है पूरे टाइम यही बैट के वीडियो बनाना और कुछ नहीं करती है असा पूरा इसी फ्रेम में वीडियो रहता होगा most of the time ऐसा नहीं है मैं यहां उटके अप यहां वीडियो कॉलिटी बेटर नहीं यहां से थोड़ी लाइट आती है तो अच्छी आती है इसलिए और अभी तीन वज रहे तो मैं तो पराठे खाते है पराठे वैसे में दो पराठे खाने बाई थी और डेड़ पराठे कायते है बट पेट बहुत बहुत ज़गरा हु यहां पे सही है सेम ही अलमस्ट यह बहुत टेस्टी लग होता है यह नहीं देट वेट तो ठीक है सही है थोड़ा डिफरैन्ट है जो जिस अबाक में यूर्ज ती करती थी जिस अबढक में। मैं खाते थी उस तो और सा डिफरैंट है मैंने अपने सारे काम खत्म कर लिये थे तो खत्म करने के बाद वीडियो देख रहे थे तो वीडियो में स्प्रिंग रोल की वीडियो रेकी मैंने तो फिर मुझे आदा है कि मेरे पास भी स्प्रिंग रोल फ्रिज में बड़ा हुआ है और मेरा खाने का मैंनुआ तो मैं यहां पर बनाने लगी हूँ मॉमोज वाली चटनी यह देख आल्मोस मेरी मॉमोज की चटनी हो चुकी है अब यह इंडक्शन आफ करने का टाइम आ चुका है मैंने डिसाइड किया है कि सुबह में तो मुझे से एक्सराइज हो नहीं पाती है मतलब सुबह में ऐसे मुझे माता आती रहती है ऐसा लगता है कि बस सो जाओ उठोईना भूख लग रही है यह हो रहा है वह हो रहा है मैरे डेली का है तो इसके साथ तो कुछ चेंजिस आ नहीं रहे है तो मैंने सोचा है कि फोड़ा एक्सराइज़ साम को ही कर लेते हैं इवनिंग में थोड़ा साथ सभी फील होता है यह टाइम सभी है मतलब आप पूरे दिन से उठ चुके होता हो काम कर चुके होते हो तो काफी साही फील हो आज भी मैंने फेस्पे कुछ नी लगाया नो मॉश्राइजर इवन फिर से हड़ा हो रहा है थोड़ी एक्सराइज करते हैं उसके बाद फिर फ्राइ करेंगे स्प्रिंग रोल और स्प्रिंग रोल कहेंगे चाय के साथ मस्ट छे बज़े तक सारे चार बजर है नहां को मैं स्प्रिंग रोल पिर मेरे पास इद शूबाद बचे हुए अलू बड़ा होजा है मैंने शुच चोच चूब आप एक बेड़ पोर रहा है मैंने बेड़र बना एक इंसान अचेले इन लोग मुझे शहीं चीज़ चार दीज़ा है कि अचो दिक करें जी भी करें और गोक्र Ikर अच्ञाभ्न को अच्छा पर दो कि अच्छा जरू है कि अच्छा परस्ट अगर weißव कि था मेर चीज़ ब्रेड पपराई मेरे ब्रेड रोल और मार्टी के मेरे ब्रेड रोल को है है विंदेले मीन स्पशल चेस्प मना ईया मैं चाहिन रोल और ये यह बन गई है मेरी चाय और यह रहा मेरा ब्रेड रोल जो कि इसमें बहुत जादा ओएल आ गया था मैंने इसको प्रेस पर प्रेस करकर करके टीशू पर साओ निकाला है और यह है मेरा ब्रेड पकोड़ा जिसके अंदर मैंने चीज जाला था और यह रहे मेरे स्प्रिंग रोल्स बहुत जादा ओएल सोकिया था मैंने पूरा प्रेस करके पूरे चार्ट ही हुए बर पूरे ऐसे वैट हो गया है ओएल से मतलब कितना ओएल खा लेते हैं मोग जब भी कुछ फ्राइड घाते हैं तो गौड मोमो जाली चटनी के साब इस प्रिंगोल अच्छा लगते हैं यह तो सॉस के साथ ही अच्छा लगेगा तो गाइस मैं अब भी रेडी हो चुक्नी हो बाहल जाते हैं थोड़ा सा वॉक करेंगे और यह रेजर्ट का कपड़ा आइरन करने के लिए देना है तो इसको देंगे कोई मिलता है क्या कपड़ा देने के लिए तो पर है तो अब इसको भी आने में टाइम ही लगने वाला है गाइस हमारे सोसाइटी के तो जो भाईया थे जो कपड़े आरन करते तो वो तो जा चुके हैं अब एक और भाईया ने मुझे बताया तो वहां जाके एक बर देखत मिलते हैं कि नहीं इसे अपर इतने दिर से प्रेस वाले बह्या डूड़रियू मैं इतना वाग करते करते हैं जहां पर मेरे वह सिक्यूरिटी वाले भाईया ने मतलब जहा करते मेरे गाल्ड वाले भाईया ने बोला ता मैं वो पूरी गली घूम किया गई अब मुझे एक अब देखते हैं कोई मिलता है क्या ओगाड ठक चुकी और ये कपड़े लेकर मैं ऐसे भूम रही हूँ तो हम घर की तरफ आ चुके हैं और अब करने गया थे तो हम स्ट्रियस कर रहें लिफ्ट यूज नहीं करेंगे जाते हैं इसलिए के तब बेस्मेंट में जाना था तो गाइज ये है वो पार्सल जिसके मैं बात कर रही थी अब इसको अनगों सिंग नहीं किया है क्या है ये वह तो खोल के देखते हैं और ट्राइबी जड़ता है लेकिर वर ये कुछ है इसके एंग लिखा होगा वार ये है ग्लव ताकि हमारे हाथ ना जले है और ये रहा ह यहां से यह देग रहा है इसको ओपन करके इसमें डालना है पानी तो पहले हम डाल लेते हैं पानी हाँ काफे हैरी हो गया इससे तो मेरी खहल से हाथ दर्द हो जाएगा इसको खूल के लबाना पड़ेगा अब गवाओ आया है लगेड़ेगा इसको अब आपके हैं हैं जाएगा पानी याओ राह राववागा इसको को लिग ये अग्रव जाएग राव हैं आपको द्वागा इसको शोया है की बड़ो ये कॉप दौकागा जसले है अजनननननननननन। बड़ो नफट आपड़ो बड़ो और ये झाल पहले आप क्या आपने चाहिए भी कि नहीं मैं ब्रैंड कर आप दिखा है यह है गुड़ सिटी करके ब्रैंड यह दिखता है ऐसा सा स्टीमर मैंने भी फेश्वास कर लिया अप्लाई नहीं किया बस फेश्वास कर लिया अब भी लगाँ थी मॉश्षराइजर और सरम और मुझे फिर से थोड़ी बूख लग देखी अभी साड़े दस हो रहे हैं तो मैंने अपने लिए बना लिया मैगी अच्छली मैंने अपने लिए पोहा बनाया था पोहा और दःए और उसमें थोड़ा का हनी और थोड़ा चेंगी डालकर बट मैंने यह नहीं खाया मेरा मैंने तो मैंने यह मैगी बना लिए कुछ असा स्पाइसी शा खानेगा मनोग रहा था और मैगी कूंके में मैंने अट्फी लगते हैं कि मैंने फेट वास तो पहले कर लिया था अब ना मैं बहुत टाइम से वेट कर रही थी लाइक अभी इस टाइम पे 11 30 हो रहा है मैं और अभी तक रज़त का वेट कर रही थी बट रज़त का कुछ भी पता नहीं है मतलब पता है अभी भी उनको आने में थोड़ा टाइम लग पता है कि मैं अकेले रहती हूं और अभी कि अकेले रहने की अब आदत रही नहीं बिलकुल तो थोड़ा जीब सा लगता है तो फिर कुछ खालो कुछ खालो ऐसे चलते रहता है इसी वज़द से यह सारी चीज़े हो रही है वरना ऐसा भी नियम में इतना भी निखाती थी वरनाफ को खालोग और क्यट कोई कुछ करता कुछ करता मेरी साथ है कि मूजे कुछ कोज भी होता है तो मैं खाती हूं अगर मेरा रहा है तो मुझे अच्छा ठी कहना चाहिए मुजह अच्छा फिल नहीं और तो ओ exchand commonly time sweets चाहिए क्या ही कर सकते हैं तो मैंने यह सिरम लगा लिया अपना वैसे तो भी एक्टेज पिंपल यह रहा है नहीं अच्छा होता है अच्छा होता है अच्छा मोश्राइज करता है ड्राय स्किन के लिए अब मैं ऐसे नहीं लगाती हूं बस अभी लगा रही हूं तो डोंट इंक है कि मैं ऐसे ऐसे लगाती हूं कि मैं अच्छा बांट रखा लिया मोश्राइजर को अच्छा है। अभी तक मैं रज़त का वेट करें थी बट अभी उनको और भी टाइम लग रहा है मेरी उनसे बात हुई है तो मैंने सोचा है कि आप सो जाती हूँ मैं है ना क्योंकि मैं बहुत जारे टायड हो चुकी हूँ तो मैंने सुचा व्लॉग एंड कर देते हूँ दाइस प्लीज अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो नीचे कॉमेंट क्या करो कुछ भी अगर आपको सजेशन देना है तो आप नीचे कॉमेंट में मुझे बता सकते हो मुझे क्या चेंजिस करना चाहिए जैसा क अगर आप पूरा एंड तक वीडियो देख रहे हो तो तो आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं फिर आपसे मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ तब तक खुद का ध्यान रखिए खुद से प्यार करिए खुश रही है